इंडियन अमेरिकन नेतृत्व में किए गए एक अध्ययन में दावा किया गया है कि CARONA VIRUS के प्रसार में तापमान या मौसम की कोई प्रभावी भूमिका नहीं है। International Journal of Environmental Research and Public Health में प्रकाशित रिसर्च से पता चलता है कि CARONA VIRUS के संक्रमण का एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में जाना पूरी तरह से ह्यूमन बिहेवियर पर निर्भर करता है, न कि गर्मी या सर्दी के मौसम पर। रिसर्चर ने बताया कि मौसम केवल उस माहौल को प्रभावित करता है जिसे CARONA VIRUS किसी नए व्यक्ति को संक्रमित करने से पहले जिंदा रहता है। अध्ययन में कहा गया है कि मौसम हालांकि इंसानी व्यवहार को भी प्रभावित करता है, जिससे वायरस एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को संक्रमित करता है। अमेरिका के ऑस्टिन में स्थित टेक्सास यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर देव नियोगी ने इस स्टडी का नेतृत्व किया। उन्होंने कहा, मौसम का प्रभाव कम है और अन्य पहलुओं जैसे लोगों की आवाजाही आदि संक्रमण को फैलाते हैं। संक्रमण के फैलने के मामले में अलग अलग वजहों को देखा जाए तो मौसम आखिरी वजह है। अध्ययन के मौसम को हवा के तापमान के बराबर परिभाषित किया गया है, जो तापमान और मौसम की कंबाइंड वैल्यू है। वैज्ञानिकों ने फिर इस आधार पर मार्च से जुलाई 2020 के बीच अमेरिका के अलग अलग इलाकों, देशों, क्षेत्रों और दुनिया के स्तर पर CARONA VIRUS के फैलने का विश्लेषण किया। काउंटी और राज्य के स्तर पर रिसर्च ने मोबाइल फोन के डेटा के आधार पर लोगों की आवाजाही का अनुमान लगाते हुए इस बात की जांच की कि CARONA VIRUS के प्रसार और मानव व्यवहार के बीच क्या संबंध है। इन मानकों पर विश्लेषण और संभावित गलतियों का आकलन करने के बाद वैज्ञानिकों ने पाया कि कोविड-19 के प्रसार में मौसम का प्रभाव लगभग न के बराबर है। रिसर्चर ने पाया कि मौसम के बजाय इंसानी व्यवहार का सबसे ज्यादा असर संक्रमण के प्रसार में होता है। उन्होंने बताया कि यात्रा करने और घर के बाहर रहने से CARONA VIRUS सबसे ज्यादा तेजी में फैलता है।